हेलो हाई नमस्ते मैं पारूल लेकर के आई हूँ एक अनादर पेंसिल स्टैंड बॉक्स जो की पहला पार्ट तो आपने देखी लिया होगा वो एक स्टैंड बॉक्स बनाया था और दूसरा ये तो आपको लेना है ऐसा खाली चौकोर जैसा डिब्बा और अगर आपके पास ऐसा कोई स्टैचू है तो आप वो यूज कर सकते हैं ये मेरी फ्रेंड ने मुझे गिफ्ट किया था और ये काफी मेरे दिल के करीब है और मेरी वो दोस्त अब इस दुनिया में है नहीं तो मैंने सोचा कि क्यो ना इसको कुछ ऐसा लुक कर दिया जाए कि ये मेरे पास थो निकाल लिया क्योंकि इस स्टैचू को मुझे आधा उसके अंदर और बाहर फिट करना था ताकि वो उकेरा हुआ नजराए अब नैने अपने बॉक्स को काट लिया है और मेरे बॉक्स का सेब कुछ ऐसा हो गया है और अब मुझे क्या करना है कि वो जो प्यारा सा को इसमें फिट करना है। ये मैंने लगा लिया था कले से मैंने इसको चिपका दिया diminish कर सकते hap लिए आप कोई glue भी यूज कर सकते हैं और शुखने ले उसको चूड़ दें सूखने के बाद यह बहुत ही अच्छा हो जाएगा बिल्कुल secure हो जाता है और बिल्कुल भी हिलता नहीं है और बहुत प्यारा लगता है मैंने इस पूरे के पूरे statue को और box को black color से color कर दिया था क्योंकि मैं सोच रही थी थोड़ा authentic लगे थोड़ा ऐसा पुराना पुराना जैसे नहीं होता है metallic जैसा look आए तो इसलिए मैंने इसको पूरा का पूरा black color से इसको paste कर दिया मैंने acrylic color ही यूज किये थे और फिर ये देखिए बिल्कुल ये ऐसा आया था आप इसको ऐसा भी छोड़ सकते हैं बहुत प्यारा लग रहा था ये शाइनियर color आ रहा था और अगर आप चाहें तो इस पे स्पार्कल colors भी कुछ यूज कर सकते हैं मैंने इसको स्पार्कल कलर कर दिया था थोड़ा सा और प्यारा बनाने के लिए लेकिन ये मुझे ऐसे भी बहुत पसंद आ रहा था फिर मैंने कुछ स्पार्कल colors किये तो इसका लुक कुछ ऐसा आया अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलें ज्यादा से ज्यादा लोगों को मेरी वीडियो को शेयर करें